प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आफ अब देखेंगे कि पाकिस्तान के मशूर मंत्री और अपोजेशन पार्टी के लीडर वॉलाना फैजलर रहमान ने भारत की पार्लेमेंट में खड़े होके जबरदस तारीफ किये जिसे पाकिस्तानी और खासकर भारत को नफ करने वाले तिल मिला और वो खला गए है तो इसी पर आप देखेंगे पाकिस्तानी जन्ता का बड़ा ही मज़दार रियाक्शन तो ये वीडियो काफे इंट्रस्टिंग होगी इसे अन तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करतें ताकि हम आपकी से लेटिस्ट और मज़दार वीडियो लाते रहें तो चलिए साथ मिल की ये वीडियो देखते हैं जैहिन जैब भारत पाकिस्तान में जब कोई आम पाकिस्तानी कोई यूट्यूबर कोई सोशल मीडिया इंफ्रेंसर इंडिया की बात करता है जब ये कहता है कि इंडिया जुनिया की पांचवी बड़ी एकानमी बन गई है जब ये कहता है कि हमें इंडिया से कुछ सीख लेना चाहिए तो तब उसे डिरेक्टली अधार कहा जाता है तब उसे डिरेक्टली अधारों की तरफ से नोटिस भी आता है लेकिन यही चीज जब पाकिस्तान की इसेमली में पाकिस्तान के सीनियर पॉलिटीशन मौलाना फजुर रिहमान ने ये स्टेटमेंट दी है उन्होंने ये बोला है कि भाई आज इंडिया को देखने जो 1947 में हमारे साथ ही अजाद हुआ आज यो सूपर पावर बनने के खाब देख रहा है और हम जो उनसा है I.M.F. के पास या मुस्लिफ लोगों के पास जाके भीक मांगते नजर आ रहे है क्या मुलाना फजर रह्मान भी इंडिया के जैंट है आज यही चीज़ हम पाकिस्तान की पबलिक से पूछेंगे और जो मेरी परसनल उपिनियन है वो भी मैं आपको साथ साथ बताऊंगा चलते हैं वीडियो की तरफ और मिलते हैं वीडियो के बास मैं औरो मैं जोब करता हूं वीडियो करे ठीक हो गया जिस टॉपिक पर वीडियो कर रहे हैं वो टॉपिक ही है कि पाकिस्तान में कोई आम पाकिस्तान अगर इंडिया की तरीफ करता है ना तो उसे ये कह दिया जाता है ये गदार है ठीक है ये एजेंट है ये इंडिया को पाकिस्तान में रहते हुए प्लॉरिफाय कर रहा है चाहिए ये नमक हराम है ये सब बड़ा कुछ कहा जाता है अदारों से नोटिस भी आ जाते है अभी म पर्पावर बनने के खौब देख रहा है और पाकिस्तान आई-म-फ के पास या मुख्लिफ जगों पर जा के भीक मांगता फिर रहा है बैंक्रप्ट होने से बचने के लिए क्या कहना चाहेंगे इसके हुआ सर बैसिकली पाकिसान और इंडिया जातों पटा हुआ लेकिन जो डवालमिंट तरक्य की है वह दोनों ने अपने रस्ते डिफरेंट जो है नवा हित्यार की पाकिसान जब से बनाया है जो भी हुकमराई है हमारा हुकमराण ना है उसने पाकिसान के बारे में नहीं सोचा अप जोब डूनती बिड़ती है वो बे रोजगारी का शकार नहीं अगर वे रोजगारी का शकार नहीं तो मुलक आज की तरफ कामजन होता जैसे बाहिर के जो तिनी भी गोवर्मेंट आउनको देख ले वो अपने यंग जनरेशन को स्पोर्ट करती है उनको पर हमारी गोवर्मेंट कया इनवास्मेंट करती है धूर में पहुंक होँग है को पहूंचा हुग है वो मुझे नी है मैं समझा नी पाया YOUTPE SHIN gue उना समया थाया। पर आपको गदार चाये जाएगा या मुझे गदार काये जाएगा किया आपने ये बात चलाई क्यों शुरूफ है। लेकिन जो हमारे पार्लिमेंट में हमारी संबली में बैटके बात कर देंगे सेम ये ही कि आपको नहीं लगता है ऐसे तो पब्लिक इन्व्यूज हो जाएगी एक साइट पे मुझे अगर या आपको कहा जाए कि इंडिया का नाम ही नहीं लेना एंडिया के बारे में डिसकेसशन ही नहीं करनी इंडिया की gra sorgen को देखे लिए अपने एम को लेकर जो बच्चा है जो पैशनेट है उसको देख ले वो आप अपने पाकिसान में किसी को रोल मोडल नहीं दे रहा किसी को नहीं डिफाइन कर रहा क्यों क्योंकि पाकिसान ने ड्वैल्मिंट किस ने की है जो किसी ने भी नहीं की जो रोल मोडल अपना वही च करें लोग स्पोड करते हैं लेकिन हमें जो लोगों के एम इतना टैलेंट नोजवान पाकिसान में भी है बहुत नोजवान टैलेंट है आप देखें इंबैसियों में चले जा हैं अभी मेरे दोस्त बता रहे थे कि इस मन्त डेड़ लाग है ऐसे बीज़े पैंडिक जो बाहि जा रहे हैं जू nast्लों जू रहा है अब कर डेठेफ़ में आपके पस कुछ भी नहीं बखा चाँ अब करब मेरे विज़ेगा मोका मिले चले जाएंगे या रुकेंगे कि अपने फ्यूचर के लिए जाता है कुछ ना कुछ सीखने के लिए खुछ ना कुछ अर्ण करने के लिए जाता है लोगो टो डेफिने हैं अगर मुका मिलता तो ज्रूर उसको वेलल करें आप यहां रुकेंगे यह जाएंगे वीजा गर मिलता है यहां ही नहीं रुकेंगे पकी बात congress कि वह यहां तो अगर हमने इने कायल करण IM te дер आप क्यों जा रहे हो तो क्या कहेंगे ऐसे पाकिस्तान के हला से उसलर से हम सोलर किसे लगवारे हैं हम तो अपने लिए लगवारे हैं पाक सामे बजली तो है नहीं है ठीक है एक सोलर बज़ा था हम पहले पैसे खर्च करके वह अपने लिए लगवा रहे हैं अपनी स्कोलर के लिए अब कौवर्मेंट ने उसको पर भी टैक्स लगा दी है तो इस मुलक में रहने का क्या फाइदा हम अगर एक माचिस भी खरीज लें उसको पर भी टैक्स दे रह खबर ही आ आ रही है कि लग ज़ेगा? पाकिसतान में ये ह्योता है जो खबर आगी है, समझे ज़ीज लग जई है. यह जार ज़ाने है, यह थार जार home lelauis है. सारे job अमझारे है, salary और यह अमें से टैक्स भी पे कर você लेंता है, हैं, इनकी फैमिली को कोई फाइदा होगा, मुझे तो तीन, चार सा लोग है टेक्स देते हुए, कोई फाइदा नहीं होगा, चार इधर एक चीज मैं अधारों से कहना चाहूँगा, डेफिनेटली आप हमारी वीडियोस देखते हैं, हमारे प्रोग्राम देखते हैं, no doubt, कही ना कहीं, हमें भी बड़ी शर्मिंद की होती है, जब पाकिस्तानी सालत में होता है, हमें भी बड़ी शर्मिंद की होती है, जब हम ये कहते हैं, आज वो कंट्री यहां चला गया, no doubt, फखर करना चाहिए अपने पाकिस्तान पे लेकिन अगर कोई आगे जा रहा हो तो उसे सीखना चाहिए उसे अप्रिशेट करना चाहिए ये सब जाब होल्डर है मैं दारों से ये रिक्वेस्ट करना चाहूगा ये सब जाब होल्डर है ये कह रहे हैं क्या वज़ा है कि मैं आपको बिलेम करते हूं मतलब गोर्मिट जो पॉलिटिशन है वो सेप्रिशमेंट करती है कि हम जो पॉलिटिशन जाने सर पाकिसान में हर बच्चे के अंदर टैलेंट है जो कमी है ना यहां पे वह है एप्रीशियेशन की और दूसरा यह होता है कि लाइक उस बच्चे नेकर अच्छा काम करने की सलाहियत है तो उसके उस काम को एप्रीशेट करना चाहिए आप देख लें पाकिसान में बहुत से उसने ऐसी ऐसी चीजे बनाड़ा लिया जब वह उस चीज की प्रेजेंटेशन देते हैं आपको दस दिन बाद वह बंदा पाकिसान में नजरी नहीं आता अगर हम बाद करें दर्मपूरा में एक लड़के ने पानी के ओपर विजली बना के दी थी अच्छा पानी के ओपर बाद दी कि पार incredibly, पानी के पहर प्लान लगा के पानी से पन विजली बनाके दी लेकिन वह बंदा आज तक पाकिसान में नजरी आप देखें पान से चेध अधर में आप समंदर हमारें पाकिसान में है हम पन विजली को भी पैदा कर सक्ती है हम बाहिर पाहिर से ते जो किसी के अगर खिलाब बोलेगा हमें अमेरिका पीचे से फुल बाउंड करता है आपने ये प्रोड़क्त हमसे नहीं नहीं इस मुलक से लेनी है बेसिकली हमारी क्रेंशी का दारोमदार उनके हाथ में ठीक है मुलक का सारा फ्यूचर उनकी हाथ में अगर वो किसी मुलक को बेसिकली किसी चीज़ को चाहें ड्यूलमेंट करना को कर सकते हैं लेकिन जो हमारे हुकमरान है इंसे पोछता हूँ हमें तो रोक दिया गया हमें तो ये कह दिया गया मुझे कि आपने इंडिया की बात नहीं करना इंडिया को ग्लॉरिफाई नहीं करना इंडिया से सीखना गया इंडिया का जिकर ही नहीं करना मैं कहता हूं कौन से ऐसा कंट्री या पुरी दुनिया में जिससे हमें सीखना चाहिए मैं कहता हूं सीखे तो सही से अगर हम देखें तो ट्क्न विछाट्य के लिए से आपको आजकर चांटैना भी बहुत के अगर नज़me और लेकिन पर झाल का चांटार लेकिन वह ही हम कहते ही हर बाद बाद मिंडिया का स्पोर्ट नहीं करना उन्होंने भी 1947 में आजया आज्डी लिया आप आज देख ले Microsoft का Head Office सदर लगो है Amazon का Head Office सदर लग एवन के Tesla जो इलन मस्क कंपनी उसका Head Office उदर लगी हिए वो अपने लोगों के फिर कि यहाँ पे सालरी आपको PKIR में मिल रही है इंडियन स्टूडन्ट जितना भी है वो यही कहता है मैंने डिग्री जैसे मेरी कंप्रीड होगी मैंने अपने मुलक वापकर जा ना क्यूंकि मुझे यहाँ पे रहको उतनी ही सेलरी मिलिए है वही सैलरी मैं अपने वालदन के सा कितना नोजवान है, वो बाहिर जा चुका है। कितने माहों के बच्चे आशे हैं, जो पेड़ की खातर बाहिर चलेगे। क्या उन बच्चों का अपने वालदम से प्यार नहीं था? था प्यार सर, सब को पा है, प्यार था. अच्छा आपको लगता है कि जैसे लेट स्पोर्ज आप अगर बात करतें या मैं बात करता जो educated इंसान होगे ना वो हमेशा इस तरीक्य की बात कर भी नहीं सकता तो आशा करता हूं कि वीडियो को अपने अंतक देखा होगा और हमेशा की तरह यह पाकिस्तानी जंता के रियाक्शन आपको काफी पसंद आयोगा जहां पे आपने देखा जहादर पाकिस्तानियों ने भ प्रमेंट सेक्शन में लिकर जुरू बताएं और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चल को सब्सक्राइब कर देए ताकि हम आपके से लेटेस्ट और इंटरस्टिंग वीडियो लाते रहें जैहिंत जैभारत